Valorant ने ये जस्ट पोस्ट किया अपने ट्विटर अकाउंट पे ये बताते हुए कि ये जो नए चेंजेस आने वाले हैं, जो भी नए अपडेट्स आने वाले हैं एजेंट से रिलेटेड, वो सारे जो एजेंट्स नर्फ होने वाले हैं वो सारे होने वाले हैं एपिसोड 7 एक्ट 2 में। जो सबसे पहला एजेंट है वो है ब्रीच। तो ब्रीच का जो आफ्टर शॉक था, जो कि उसकी सी एबिलिटी है, उसका जो टिक है वो रिड्यूस कर दिया है 3 से 2 पे। और जो उसका डैमेज था, जो पहले पर, पर टिक पे जो डैमेज होता था वो 60 होता था, अब वो 60 की जगह पे 80 होगा। एंड then जो उसका दूसरा चेंज है वो है अल्टीमेट। अल्टीमेट जो है उसकी एक्स एबिलिटी, जो कि पहले 8 ऑर्ब से काम करती थी, अब वो 8 की जगह पे उसे 9 कर दिया। अगला जो एजेंट है वो है ब्रिमस्टोन। तो ब्रिमस्टोन के साथ भी सेम हुआ है, वो उसकी जो अल्टीमेट है, उसकी अल्टीमेट का जो पॉइंट है, जो उसकी एबिलिटी है एक्स एबिलिटी, उसको अल्टीमेट जो है उसको इंक्रीज कर दिया है 7 ऑर्ब से लेके अब 8 ऑर्ब्स पे। पेड जो सी एबिलिटी थी, जो उसकी प्राउलर वाली जो एबिलिटी है कि गन री इक्विप करने में उसे थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा। अगला एजेंट है वो है गेको। जो सी एबिलिटी थी, पहले वो जो डैमेज देती थी तो वो इनिशियली डैमेज नहीं देती थी, वो थोड़ा सा टाइम लेती थी। अब जो है मॉशपिट का जो डैमेज है वो एक्सप्लोड होने से पहले 10 डैमेज पर सेकंड करता ही रहेगा। वो है उसकी विंगमैन। जो विंगमैन थी उसकी एचपी जो थी पहले वो 100 थी, अब वो उसकी जो एचपी है वो 80 हो गई है। और जो उसका जो अल्टीमेट है, उसका अफेक्ट वाला जो एरिया होने वाला है उसके अल्टीमेट का, वो कितने एरिया तक में होने वाला है। तो अगला जो एजेंट है वो किलजॉय। किलजॉय की जो अल्टीमेट थी, जो लॉकडाउन है उसका, उसको जो उसका अल्टीमेट पॉइंट्स है उसको इंक्रीज कर दिया गया है 8 से 9 पे। और फिर जो अगला एजेंट है वो है हमारा ओमन। ओमन का जो पैरानोया है, जो उसकी ब्लाइंड वाली एबिलिटी, तो वो अब हटा दिया गया है कि अब आप कोई भी मूवमेंट रखो उसकी पैरानोया जो वो सेम उस स्पीड पे जाएगी। तो जो अगला एजेंट है वो है स्काई। की एबिलिटी जो है उसकी, तो जो फ्लैश का जो ड्यूरेशन था वो 2.5 सेकंड से 2 सेकंड्स कर दिया गया है, मैक्स ड्यूरेशन जो उसका था। और जो उसकी क्यू एबिलिटी है, जिसे हम डॉग भी कहते थे, उसकी जो एचपी है वो रिड्यूस कर दिया है 100 से 80 पे। जो उसकी अल्टीमेट एबिलिटी है उसका जो अल्टीमेट पॉइंट है वो इंक्रीज कर दिया गया है 7 से 8 पे। उसकी जो अल्टीमेट है उसकी जो एचपी थी उसको डिक्रीज कर दिया 150 से 120 पे। अगला एजेंट है वो है सोवा। सोवा का जो रिकॉन था, जो उसका रिवील वाला था एबिलिटी, जो उसकी ई एबिलिटी है, उसको जो टोटल जो स्कैन था वो पहले 3 स्कैन्स करता था, अब उसको 3 स्कैन की जगह पे 2 स्कैन कर दिया है। अगला जो एजेंट है वो है वाइपर। वाइपर पे कोई ज़्यादा बहुत बड़ा ऐसा मैसिव अपडेट नहीं आया। वाइपर पे बस उन लोगों ने एक ही चीज़ किया है, वो है अल्टीमेट जो उसकी पॉइंट थी उसको इंक्रीज कर दिया 8 से 9 पे। एस्ट्रा पे उन लोगों ने कुछ बफ भी दिया और कुछ नर्फ भी किया किया है। तो जो ग्रेविटी वेल था, ग्रेविटी वेल जो उसकी सी है, सी एबिलिटी जो उसका पुल था, तो जो पुल एबिलिटी है उसका जो टाइम है, वो जो टाइम था, स्टार्ट टाइम जो था वो 0.6 से इंक्रीज करके 1.25 कर दिया गया है। और जो ग्रेविटी टाइम ड्यूरेशन था वो डिक्रीज कर दिया है, उसका जो पुल था उसका पुल जो का जो टाइम था वो डिक्रीज कर दिया 2.75 से 2 पे। की जो अगली एबिलिटी है नोवा पल्स क्यू एबिलिटी, जिसे हम लोग स्टन भी कहते थे, तो उसका जो स्टार्टअप टाइम है उसको डिक्रीज कर दिया है 1.25 से 1 पे। एंड जो उसकी अल्टीमेट है, जो उसका कॉस्मिक डिवाइड है, जिसको हम एस्ट्रा की वॉल भी कहते थे, उसकी जो आ, उसके लिए बहुत बड़ा अच्छा बफ आया है, क्योंकि पहले क्या था कि आप एस्ट्रा वॉल के थ्रू थोड़ा बहुत सुन भी सकते थे, बट अब ऐसा है कि उन लोगों ने टोटली साउंड जो है वो कट ऑफ कर दिया, आपको कुछ नहीं पता चलेगा कि वो बंदा स्टिक कर रहा है या नहीं कर रहा है, कौन सी एबिलिटीज यूज हो रही है, कितने फुटस्टेप्स आ रहे हैं, कुछ भी नहीं पता चलेगा। ये बहुत बड़ा एक अपडेट हो गया एस्ट्रा में। और जो सबसे अभी जो अभी तक का जो सबसे अपडेट आया है, जो कंट्रोवर्शियल अपडेट आया है, वो आया जेट में। और जो उसका डैश विंडो है जो वो 12 सेकंड का था, वो अब सीधा 7.5 हो गया, जो कि ऑलमोस्ट हाफ से बहुत क्लोज हो गया। जो एक्टिवेशन उसका विंड अप था वो इंक्रीज कर दिया गया 0.075 से 1 सेकंड पे। उसका रीज़न ये है क्योंकि जो जेट था वो जेट ऐसा एजेंट था जो फाइट लेते लेते बीच में डैश मार के भाग सकता था, तो उसको इंक्रीज किया जिससे कि वो एस्केप ना कर सके फाइट को। तो उसका स्मोक है, उसका जो ड्यूरेशन था 4.5 सेकेंड्स, उसको डिक्रीज कर दिया 2.5 सेकंड से, जो कि ऑलमोस्ट वो भी हाफ के बहुत क्लोज है, 2 सेकंड्स कम कर दिए गए हैं। उसका जो अगला एबिलिटी है अपड्राफ्ट है, जो उसकी क्यू एबिलिटी है, उसमें पहले हमारे पास दो अपड्राफ्ट हुआ करते थे, जब जो दो अपड्राफ्ट हुआ करते थे, अब दो अपड्राफ्ट की जगह पे उन लोगों ने एक ही अपड्राफ्ट कर दिया है। अगला जो चेंज है वो है उसका अल्टीमेट। अल्टीमेट जो उसकी है ब्लेड स्टॉर्म एक्स एबिलिटी, जिसको हम नाइफ भी कहते थे जेट के नाइफ पे, तो फिर उसका जो अल्टीमेट पॉइंट्स है उसको इंक्रीज कर दिया है 7 से 8 पे। तो अभी तक इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। और जो नया अपडेट आने वाला है वो मैं फिर से रिमाइंड करा दूं आप लोगों को, जो नया अपडेट आने वाला है वो आएगा एपिसोड 7 act 2 में। ये अपडेट आ जाएगा, आप लोगों को गेम्स में पता चल जाएगा, गेम्स में पता चल जाएगा कि इसके प्लेस कैसे हो रहे हैं, थोड़े से मेटा शिफ्ट हो जाएंगे, थोड़े से नए एजेंट्स हो जाएंगे, हो सकता है आपको डुअलिस्ट दूसरे देखने को मिले गेम्स में जेट नर्फ होने के बाद में। हो सकता है चांसेस ये भी है कि चेम्बर बैक टू मेटा आ जाए जस्ट बिकॉज ऑफ उसका ऑपरेटर के लिए।